Now our next topic is interior point of a set and neighbourhood of a point. ये दोनों कंसेप्ट्स पैरेलल चलते हैं, ध्यान से सुनना। इन एक ही डेफिनेशन से आपको दोनों समझ में आ जाएंगे। सबसे पहली डेफिनेशन है interior point of a set. तो स्टार्ट करते हैं इसकी definition. Let X T be a metric space. हमने एक मीट्रिक स्पेस लिया है और आपने एक सबसेट लिया एक्स का। क्या लिया है? सबसेट लिया एक्स का, और ए एक पॉइंट है ए का। मैं इसको डायग्राम से दिखाती हूँ आपको। मान लो कि ये आपकी मीट्रिक स्पेस है, ये इसका एक सबसेट है ए, और कोई पॉइंट है ए ए का। अब मैंने ये देखना है कब ये पॉइंट ए कैपिटल ए का इंटीरियर पॉइंट बनेगा। तो अगर मैं सिंपल सेंस में कहूँ कि मुझे एक स्फेयर अगर मिल जाए इस ए पर सेंटर्ड, वो स्फेयर जब मैं ड्रॉ करूँ वो पूरे का पूरा कैपिटल ए में हो, अगर ऐसा हो जाए तो ये स्मॉल ए कैपिटल ए का क्या बन जाएगा? Interior point. ये स्मॉल ए कैपिटल ए के पास ऑलरेडी है, लेकिन अगर इस स्मॉल ए पर सेंटर्ड एक स्फेयर मिल जाए ऐसा कि वो स्फेयर भी ए में ही रहे, तो आप कहोगे ये इसका क्या बन जाए? Interior point. Small A capital A का इंटीरियर पॉइंट। और अगर ऐसा होता है तो कैपिटल ए स्मॉल ए की क्या बन जाएगी? नेबरहुड। तो इंटीरियर पॉइंट किसका होता है? सेट का। और नेबरहुड किसकी होती है? पॉइंट की, क्योंकि interior point of a set मतलब कैपिटल ए का इंटीरियर पॉइंट है ए, और नेबरहुड किसकी है? नेबरहुड किसकी है? पॉइंट की। स्मॉल ए की नेबरहुड है कैपिटल ए। अब जब कह, हम कह रहे हैं कि स्फेयर एग्जिस्ट करे, स्फेयर एग्जिस्ट करने को मैं ऐसे भी कह सकती हूँ सेंटर तो ए फिक्स्ड है, सेंटर तो वही होगा जिसको आप इंटीरियर पॉइंट प्रूव करना चाहते हो, या बड़े सेट को जिस, जिस पॉइंट की नेबरहुड दिखाना चाहते हो। सिर्फ आपने क्या ढूंढना है? एक रियल पॉजिटिव नंबर। यानी एक स्फेयर ढूंढने का मतलब है कि आपको क्या ढूंढना है? एक पॉजिटिव रियल नंबर। तो ए अगर एक सबसेट है एक्स का, ए कोई ए का पॉइंट है, if there exist R greater than zero, अगर आपको कोई ऐसा आर मिल जाए कि इस ए पर सेंटर्ड आप आर रेडियस का एक स्फेयर ड्रॉ करो, वो पूरे का पूरा किस में हो? कैपिटल ए में। और आप ये वाली साइड लिखो, ए इसको बिलोंग कर रहा है, ये तो यहीं से पता चल रहा है, आप इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हो या लिख भी सकते हो। तो अगर आपको एक स्फेयर मिल जाए ए पर सेंटर्ड और वो स्फेयर भी ए में, यानी मैं यहाँ पर मुझे एक रेडियस मिल जाए कि मैं एक स्फेयर ड्रॉ करूँ और वो पूरे का पूरा किस में कंटेंड हो? कैपिटल ए में, then A is interior point of capital A और capital A is neighbourhood of small A.
आप इस बात को ऐसे भी याद रख सकते हो, अगर किसी पॉइंट को किसी सेट का इंटीरियर पॉइंट दिखाना हो तो आपको क्या करना होता है, सिंपल लैंग्वेज में उन दोनों के बीच में, यहाँ मैंने बिलोंग लिखा है क्योंकि ये पॉइंट है, यहाँ मैंने कंटेंट लिखा है क्योंकि बीच में मैं सेट लिखने वाली हूँ। मुझे उन दोनों के बीच में एक स्फेयर ढूंढना होता है। स्फेयर कैसा, जिसका सेंटर तो ये पॉइंट हो और रेडियस ढूंढना है आपको एक्चुअली में, सेंटर तो मुझे पहले ही पता है। तो आपको एक स्फेयर मिल जाए अगर इन दोनों के बीच में, तो स्मॉल ए कैपिटल ए का क्या बन जाएगा, इंटीरियर पॉइंट, और कैपिटल ए स्मॉल ए की क्या बन जाएगी, नेबरहुड। एक एग्जाम्पल देखते हैं। आप real line with usual metric ले लेते हैं और मैं उसका एक सबसेट ले रही हूँ माइनस थ्री थ्री, बना के देखते हैं। ये आपकी रियल लाइन, ये रियल लाइन है आपकी। मैंने इस पर इंटरवल ले लिया माइनस थ्री थ्री, यानी ये कैपिटल ए है। अब मुझे सिर्फ ये देखना है, अगर मैं ए को वन ले लूँ, ये इंटरवल है कैपिटल ए, वन इसका एक पॉइंट है, इसके अंदर ऑलरेडी है, जैसे मैंने ए लिया था। क्या वन को सेंटर लेकर मेरे को कोई रेडियस मिलता है कि कोई ऐसा स्फेयर मिल जाए? यहाँ पर स्फेयर्स क्या हैं, ओपन इंटरवल, जो पूरे का पूरा इसमें कंटेंट हो। आप ये देख लो, एक क्या बहुत सारे मिल रहे हैं। तो अगर मैं वन को सेंटर लेकर वन रेडियस का स्फेयर ड्रॉ करूँ, वन को सेंटर लेकर वन ही रेडियस का स्फेयर ड्रॉ करूँ, जो कि क्या आ रहा है आपका इंटरवल जीरो कॉमा टू, ये पूरे का पूरा किस में कंटेंड है, माइनस थ्री कॉमा थ्री। तो आपको तो कोई एक स्फेयर ढूंढ के दिखाना है। वन पर सेंटर्ड आपको एक स्फेयर मिल गया जो किस में कंटेंड है, ये पूरे का पूरा स्फेयर किस में कंटेंड है, माइनस थ्री कॉमा थ्री में। इसका मतलब ये जो वन है क्या बन गया, इस ए का इंटीरियर पॉइंट, और ये कैपिटल ए इस स्मॉल ए का क्या बन गया, नेबरहुड। अब एक और एग्जाम्पल करते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है आपके पास, real line with usual metric ले रहे हैं दोबारा से। R D is a usual metric space and आपने करना क्या, find whether or not following are neighbourhoods of one. First part आपको गिवन है ज़ीरो टू, सेकेंड पार्ट गिवन है वन टू, थर्ड है zero two minus half and fourth is whole real line. करना क्या आपने इस क्वेश्चन में, आपने ये करना है कि अगर यूजुअल मीट्रिक स्पेस आपको गिवन है, ये चार सेट्स दिए हुए हैं, यानी ये मेरे कैपिटल ए हैं डेफिनेशन के, आपको ये बताना है कि ये चारों सेट्स में से कौन कौन वन की नेबरहुड बन रहा है या नहीं बन रहा। तो सिंपली आपने अगर मान लो मैं सेट का नाम कैपिटल ए रख लूँ इन जनरल और पॉइंट है मेरा वन, आपने सिर्फ ये ढूंढना है यहाँ पर आप कोई ओपन स्फेयर ढूंढ सकते हो या नहीं, और इस केस में आपके ओपन स्फेयर क्या है, ओपन इंटरवल। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पार्ट से। अब आपका फर्स्ट पार्ट क्या है, एक्स आपके पास पूरी रियल लाइन है, zero one two minus one minus two. आपको क्या दिया हुआ है ए, ज़ीरो से लेके टू तक, ये आपका ए है। अब आपने वन के ऊपर देखना है। अब वन के ऊपर क्या आप ऐसा स्फेयर ड्रॉ कर सकते हो, ओपन स्फेयर जो पूरा इसी के अंदर कंटेंड हो? तो कर सकते हैं बहुत आराम से, एक नहीं कई कर सकते हैं। यहाँ से आप ले लो फॉर एग्जांपल पॉइंट एट, मैंने पॉइंट टू डिस्टेंस लिया और यहाँ से मैंने ले लिया वन पॉइंट टू, तो पॉइंट एट से वन पॉइंट टू ये क्या मिल गया आपको, एक ओपन स्फेयर, क्योंकि ये ओपन इंटरवल है और real line with usual metrics पर ओपन इंटरवल्स ओपन स्फेयर्स होते हैं। ये किस में कंटेन्ड है, ज़ीरो कॉमा टू पर। तो वन पर सेंटर्ड आपको एक स्फेयर मिल गया जो पूरे का पूरा इसमें कंटेन्ड है। इसके मतलब वन जो है इसका interior point बन रहा है या ज़ीरो कॉमा टू वन का क्या बन रहा है, नेबरहुड। सेकंड, सेकंड में आपको इंटरवल दिया हुआ है वन कॉमा टू, क्लोज इंटरवल, इसे ध्यान से देखना। अब मैंने वन को चेक करना है। अब मैं वन को कितना भी छोटा इसके आसपास इंटरवल यानी कि एक ओपन स्फेयर बनाने की कोशिश करूं, उसके कुछ एलिमेंट्स कहाँ चले जाएंगे इस इंटरवल से बाहर। तो आप कितना भी छोटा वन के आसपास one minus epsilon, one epsilon बहुत छोटी क्वांटिटी है, आप ये कोई भी इंटरवल बनाने की कोशिश करोगे वो इसमें कंटेंट नहीं होगा। इसका मतलब ये जो इंटरवल है ये नेबरहुड नहीं है किसकी, वन की। थर्ड, थर्ड आपको दिया हुआ है zero two minus half, zero one two, ये रियल लाइन, ये इंटरवल है ज़ीरो टू, और इसमें से सिर्फ हाफ निकालना है। हाफ मतलब सिर्फ ये पॉइंट नहीं ले सकते आप, इसमें से सिर्फ ये निकाला हुआ है और बाकी पूछा आपसे क्या ये वन की, क्या हाफ का मतलब है पॉइंट फाइव, तो क्या वन इसका interior point बन रहा है या ये सेट वन की नेबरहुड बन रहा है? तो कोई बात नहीं, आप इंटरवल छोटा ले लो, हमें तो कोई एक इंटरवल चाहिए, पॉइंट एट से वन पॉइंट टू, तो पॉइंट एट से वन पॉइंट टू मैंने दोबारा वही ले लिया, ये किस में कंटेंड है, ज़ीरो टू माइनस हाफ में। तो आपको वन पर सेंटर्ड एक स्फेयर मिल गया जो पूरे का पूरा सेट में कंटेंड है, यानी वो सेट वन की नेबरहुड है और वन उसकी क्या है, वन उसका interior point. लास्ट, अब वो बात कर रहे हैं आपको पूरा सेट यानी कैपिटल ए इस बार आपका क्या है, पूरी की पूरी रियल लाइन।
और आपने प्रूफ करना है क्या ये रियल लाइन वन की नेबरहुड बन रही है। तो आप वन पर सेंटर्ड, मैंने वन, ये आपकी रियल लाइन पूरी है इस बार A, zero one two minus one minus two. अब वन पर सेंटर्ड आप कोई भी स्फेयर ले लो, मैंने ये ले लिया एक ऐसा इंटरवल जिसका रेडियस कितना है वन। ये क्या आप कोई भी लोगे सारे के सारे किसमें कंटेंड होंगे, रियल, रियल नंबर्स के सेट में। इसका मतलब हर इंटरवल आपको तो एक ढूंढना था, आपको एक स्फेयर मिल गया जो वन पर सेंटर्ड है और किसमें कंटेन्ड है, आर में। इसका मतलब आर जो है वो वन की क्या बन रही है, नेबरहुड। एक्चुअली are अपने हर पॉइंट की नेबरहुड बनती है, या हर रियल नंबर आर का क्या बनता है, interior point. नेक्स्ट एक और एग्जाम्पल है आपके पास डिस्क्रीट स्पेस के ऊपर। डिस्क्रीट स्पेस आपकी वही स्पेस है ज़ीरो वन वाली। तो हम ले लेते हैं let X be any arbitrary set and D be a discrete metric. यानी आपको इस एग्जाम्पल में एक्स नॉन एम्प्टी सेट दिया हुआ है और डी क्या दी हुई है, discrete metric. That is D of X Y is equal to zero and one if X is equal to Y, if X is not equal to Y. आपने क्या शो करना है, show that every subset of capital X containing, एक पॉइंट ले लेते हैं इसका, let X belongs to X, every subset of X containing X is a neighbourhood of X. पहले इसकी स्टेटमेंट का मतलब समझते हैं। इसकी स्टेटमेंट ये कह रही है कि अगर आपको एक मीट्रिक स्पेस दी है, बस खास बात क्या है, ये डिस्क्रीट है। डिस्क्रीट मतलब ज़ीरो वन वाली, एक्स कोई भी आर्बिट्री नॉन एम्प्टी सेट है, और मैंने इस एक्स का एक पॉइंट ले लिया, एक्स स्मॉल एक्स। तो अब मुझे वैसे तो मुझे करना क्या है, मुझे ये बताना है कि कौन कौन से सबसेट्स हैं जो इस एक्स के इसकी नेबरहुड बनेंगे। तो ये एग्जाम्पल कहता है आप शो करो कि जो भी सबसेट उस एक्स को कंटेन कर रहा है, उस पॉइंट को, सभी के सभी उसके क्या बनेंगे, नेबरहुड्स। नेबरहुड के लिए पॉइंट सेट में ही होता है, लेकिन यहाँ पर हम वो ये कह रहे हैं आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं है। ये, ये कंडीशन, ये एग्जाम्पल कहता है कि जिस भी सेट में वो पॉइंट है वो पक्का उसकी नेबरहुड बनेगा। कैसे देखते हैं, तो हमने x ले लिया, डी ऑफ एक्स वाई आपको गिवन है, x कोई पॉइंट है x का। अब मैंने कैपिटल ए एक सबसेट ले लिया x का, सच that x किस में है, कैपिटल ए में। मैंने कैपिटल ए का एक ऐसा subset, sorry capital A X का एक ऐसा सबसेट उठाया जिसमें x है। अब मैं कैसे शो करूं कि ये जो कैपिटल ए है x की नेबरहुड है, हमने क्या शो करना है, to show capital A is neighbourhood of X. ये आपको ऐसे भी कह सकते हैं X is interior point of capital A, यानी बस वो उसको बिलोंग कर रहा है। इसी से कैसे प्रूव हो सकता है डिस्क्रीट में कि ये इसका interior point बनेगा या ये इसकी नेबरहुड बनेगा। इसका मतलब ये है कि इन दोनों के बीच में मुझे क्या ढूंढना है, एक स्फेयर।
तो इन दोनों के बीच में एक स्फेयर एग्जिस्ट करता है। कहाँ पर? डिस्क्रीट में। कैसे? मैं जान के सेंटर तो मुझे एक्स ही लेना है, मैं रेडियस कैसा ले रही हूँ? वन से छोटा। और हमने किया है डिस्क्रीट स्पेस में अगर रेडियस वन या वन से छोटा हो तो वो सिर्फ क्या आता है? सेंटर। अब एक्स और ए के बीच में आपको एक स्फेयर ढूंढना था, तो एक्स और एक्स के बीच में एक्स तो आएगा ही, एक्स एक्स को बिलोंग करता है और एक्स ऑलरेडी है, मैं मैंने सिर्फ इसको सेट फॉर्म में लिख दिया। और ये लिखूँ या ये स्फेयर लिखूँ एक ही बात है। आप स्फेयर का radius one by three, one by four कुछ भी रख सकते हो, बस वन से छोटा रखना है। तो एक्स और ए के बीच में आपको एक स्फेयर मिल गया जो कि एक्चुअली में ये था। ये स्फेयर, ये सिंगलटन एक्स है डिस्क्रीट स्पेस में, इसीलिए ऐसा पॉसिबल है। तो आपको एक्स और ए के बीच में एक स्फेयर मिल गया। इसका मतलब एक्स ए का क्या बन गया? Interior point, या ए एक्स की क्या बन गया? नेबरहुड। इसलिए डिस्क्रीट स्पेस में जो भी सेट सबसेट एक्स का इस स्मॉल एक्स को कंटेन करेगा वो उसकी क्या बन जाएगा? नेबरहुड, या स्मॉल एक्स उस सेट की क्या बन जाएगा? Interior point. नेक्स्ट एक और डेफिनेशन है हमारे पास, वो है इंटीरियर ऑफ a set. क्या होता है इंटीरियर ऑफ a set? तो सपोज करते हैं एक्स टी आपके पास एक मीट्रिक स्पेस है और कैपिटल ए एक सबसेट एक्स का। Interior of a subset of X या इंटीरियर ऑफ a set, उसको डिनोट करते हैं ए के ऊपर नॉट से, ए नॉट. ए नॉट क्या है? कैपिटल ए जो भी एक्स का सबसेट है उसका इंटीरियर। इसके अंदर हम क्या लिखते हैं? It is set of all the interior points of A. आपके पास एक मीट्रिक स्पेस है एक्स टी, कैपिटल ए इसका सबसेट है। मैंने ये पूछा है कि ए इंटीरियर क्या है इस कैपिटल ए के, इसके अंदर एक पॉइंट है एक्स, इसके अंदर है वाई जेड। आप एक एक करके सबको चेक करो कि इसके interior point बन रहा है या नहीं बन रहा। तो जो भी पॉइंट इसके इंटीरियर पॉइंट्स बन रहे हैं उनकी कलेक्शन को किससे डिनोट करेंगे? ए इंटीरियर से। तो ए इंटीरियर क्या हो गया? Set of all the interior points of A. इसके कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं। फर्स्ट है, सबसे पहले हम अपने कैपिटल ए को ले लेते हैं आर. तो आर इंटीरियर क्या बनेगा? आर मीट्रिक स्पेस, जो हमारी एक्स डी मीट्रिक स्पेस है वो real line with usual metric है। ये सारे एग्जाम्पल्स मैं उसी पे बता रही हूँ। आर इंटीरियर क्या बनेगा? आर इंटीरियर का मतलब कौन कौन से पॉइंट्स are के क्या बनेंगे? Interior points. तो अभी हमने लास्ट एग्जाम्पल देखा था कि आप कोई भी रियल नंबर ले लो, कोई भी रियल नंबर ले लो, अगर आप कोई भी इंटरवल ड्रॉ करोगे यानी एक ओपन स्फीयर ड्रॉ करोगे वो हमेशा आर में ही रहेगा। इसका मतलब एक्स आर का क्या बन गया? Interior point. इसका मतलब तो हर पॉइंट, हर रियल नंबर आर का क्या बनेगा? Interior point. तो आर इंटीरियर क्या होता है? आर।
R interior is R, क्योंकि आपने एक रियल नंबर लिया एक्स, उसको चेक करके देखा वो इंटीरियर पॉइंट बन रहा है, दूसरे को लोगे वाई वो भी बनेगा। सारे रियल नंबर्स इंटीरियर पॉइंट हैं किसके, आर के, या आर अपने हर रियल नंबर की क्या है, नेबरहुड। तो आर इंटीरियर क्या हो गया, आर। सेकेंड, हम एक इंटरवल लेते हैं ए बी, ओपन इंटरवल, मुझे इसके इंटीरियर का सेट ढूंढना। अब मैंने इसका, अब जब इसके इंटीरियर का सेट ढूंढना है कुछ ऐसे है, ये ए ये बी, मैंने अब जब हम इंटीरियर पॉइंट चेक करते हैं वो पॉइंट उसी का होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मैंने पॉइंट एक यहाँ लिया, तो सी को सेंटर लेकर आप आराम से एक छोटा सा इंटरवल ले सकते हो जो पूरा इसमें कंटेंड हो। यानी अगर मैं इसके बीच में से कोई भी पॉइंट उठाऊंगी तो वो हमेशा इसका क्या बनेगा, इंटीरियर पॉइंट। सिमिलरली अगर मैं ए को यहाँ पर इसकी बात करूँ, ए तो इसके पास है ही नहीं, और यहाँ पर आप कोई भी पॉइंट ले लो सबके लिए आप ट्रू है। सिमिलरली बी नहीं है, तो सारे पॉइंट्स इसके इंटीरियर पॉइंट्स बनेंगे, तो ए बी इंटीरियर क्या हो गया, ए बी। Not third, यही इंटरवल अगर क्लोज हो जाए, यानी अब आपके पास ऐसे है, तो अगेन आप बीच का कोई पॉइंट लोगे या यहाँ तक कोई भी पॉइंट लोगे, हर एक पॉइंट के लिए आपको एक इंटरवल मिल जाएगा सच that वो इंटरवल पूरे का पूरा किस में कंटेंड है, सेट में, यानी सी इसका इंटीरियर पॉइंट बन गया। सिमिलरली अंदर के सारे पॉइंट्स बन जाएंगे। अब इनका क्या करें जो आपके एंड पॉइंट्स हैं, जैसे पहला एंड पॉइंट है ए, तो अगर मैं ए को सेंटर लेकर कितना भी छोटा इंटरवल बनाऊं, A minus epsilon A plus epsilon, A minus epsilon A plus epsilon, ये कंटेंट नहीं होगा इसमें। सिमिलरली बी को सेंटर लेकर कितना भी छोटा रेडियस लेके मैं एक स्फेयर ड्रॉ करूं, यानी एक ओपन इंटरवल ड्रॉ करूं, इसके भी कुछ पॉइंट्स बाहर चले जाएंगे। इसका मतलब इस इंटरवल के सभी पॉइंट्स, किस इंटरवल के, इसके सभी पॉइंट्स इसके इंटीरियर पॉइंट्स बन रहे हैं, लेकिन बाउंड्री वाले नहीं बन रहे। तो इसके इंटीरियर्स के सेट में कौन आ जाएगा, ओपन इंटरवल ए बी। इसका मतलब अगर आपको इंटरवल ये दिया हुआ है तो इसके इंटीरियर पॉइंट्स सारे बन रहे हैं, लेकिन अगर आपको इंटरवल ये दिया हुआ है तो इसके इंटीरियर पॉइंट सारे नहीं बन रहे, एंड पॉइंट्स नहीं बन रहे, तो उसका आंसर भी यही है। सिमिलरली अगर आपका इंटरवल ये होता तो इस केस में सारे बन जाएंगे, सिर्फ कौन नहीं बनेगा, ए। और अगर आपके पास इंटरवल ऐसे होता, इसके इंटीरियर पॉइंट्स भी सारे बनेंगे, सिर्फ कौन नहीं बनेगा, बी। तो ये इंटरवल्स डिफरेंट हैं लेकिन उनके इंटीरियर पॉइंट्स का सेट क्या आ रहा है, सेम। नेक्स्ट आपके पास एग्जाम्पल है, एक और इंटीरियर पॉइंट चेक करते हैं इसी आपकी यूजुअल मीट्रिक पर।
नेक्स्ट हम ले लेते हैं एन इंटीरियर। यहाँ एन क्या है? नेचुरल नंबर्स का सेट। नेचुरल नंबर के सेट के इंटीरियर पॉइंट निकालने। अब आप कोई भी रियल नंबर ले लो, आपको चेक करना है ये इसका आई मीन नेचुरल नंबर, आपने इसको चेक करना है कि क्या ये एन का इंटीरियर पॉइंट है। इसका मतलब आपने करना क्या है, एक्स और एन के बीच में एक ओपन इंटरवल ढूंढ के दिखाना है। लेकिन आप यहाँ कोई भी ओपन इंटरवल लोगे वो कुछ ऐसा नज़र आएगा, लेकिन क्या ये इंटरवल पूरा सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स में कंटेंड है? नहीं, इसके बीच में नेचुरल नंबर्स के अलावा और बहुत रैशनल्स, इरेशनल सब हैं। इसका मतलब एक्स को सेंटर लेकर आप कैसा भी इंटरवल ड्रॉ करने की कोशिश करो, हमेशा उसमें सेट ऑफ नेचुरल नंबर सारे, आई I mean mean, उसमें नेचुरल नंबर्स के अलावा और भी मेंबर्स आएंगे, वो सेट कंटेंट नहीं होगा। इसका मतलब ये एक्स इसका इंटीरियर पॉइंट नहीं बन रहा। एक्स नेचुरल नंबर तो है लेकिन इंटीरियर पॉइंट नहीं बन रहा। तो इंटीरियर पॉइंट्स का सेट नेचुरल नंबर्स का क्या होता है? एम्प्टी। सिमिलरली जेड इंटीरियर भी एम्प्टी होता है। कैसे? आप कोई भी इंटीजर लो, जब आप उसको सेंटर लेके कोई भी ओपन स्फीयर ड्रॉ करोगे उसमें इंटीजर्स के अलावा और बहुत कुछ होगा, रैशनल्स, इरेशनल्स, तो वो इसमें कंटेंट नहीं है। यानी एन इंटीरियर भी फाइव, जेड इंटीरियर भी five. Similarly Q interior five होता है। कैसे? आप कोई रैशनल नंबर लो, अब मैंने इस बार रैशनल नंबर लिया तो उसके आसपास मैं कोई भी इंटरवल ड्रॉ करूँगी वैसे ओपन इंटरवल आएगा। अब इसके अंदर अब मेरे को चाहिए क्या कि ये पूरा इंटरवल किस में कंटेंड हो? क्यू में। लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि इसमें तो इरेशनल्स भी हैं। इसका मतलब ये एक्स भी क्यू का इंटीरियर पॉइंट नहीं बन रहा, तो क्यू इंटीरियर भी एम्प्टी है। सिमिलरली इरेशनल्स के इंटीरियर का सेट भी एम्प्टी है। अगर आपके पास कोई इरेशनल है और आप उसको सेंटर लेकर कोई भी ओपन इंटरवल ड्रॉ करोगे, वो इंटरवल पूरे का पूरा आई में कंटेंट नहीं है। इसमें सारे इरेशनल्स नहीं हैं, इसमें रैशनल्स भी हैं। तो N interior is five, next N interior is five, Z interior is five, Q interior is five and also I interior is five. और सबसे पहले हमने देखा था R interior is R. Now एक और एग्जाम्पल करते हैं। You are given A is a finite set, real line with usual metric पर एक फाइनाइट सेट है, तो आपको ए इंटीरियर कैलकुलेट करना है, वो भी क्या आएगा? एम्प्टी सेट। कैसे? ए फाइनाइट सेट है और अगर आपने इसका कोई इंटीरियर पॉइंट बनाना है तो मैंने एक्स एक ले लिया ए में। अब अगर एक्स ए का इंटीरियर पॉइंट है तो इन दोनों के बीच में क्या आएगा? एक ओपन स्फेयर। ओपन स्फेयर मतलब एक ओपन इंटरवल। अब हमेशा एक ओपन इंटरवल एक इनफाइनाइट सेट होता है और एक ऐसा है फाइनाइट सेट। एक इनफाइनाइट सेट एक फाइनाइट सेट में कंटेंट नहीं हो सकता। इसका मतलब ये एक्स ए का इंटीरियर पॉइंट कभी नहीं बनेगा, इसलिए ए इंटीरियर क्या हो गया? एम्प्टी। तो कभी भी ए अगर फाइनाइट सेट दिया हुआ है आपको real line with usual metric, उसका इंटीरियर हमेशा क्या आएगा? एम्प्टी।
So next we have a theorem. If A and B are subsets of a metric space XT, then first you have to prove A intersection B whole interior is equal to A interior intersection B interior, and second part is A interior union B interior is contained in A union B whole interior. यानी यहाँ पर तो इक्वालिटी है और यहाँ सिर्फ वन साइड कंटेनमेंट है, और उसके बाद आपने ये भी शो करना है, ऑल्सो शो that कि this result does not hold for equality. यहाँ पर नॉट इक्वल आ रहा है, A interior union B interior is not equal to A union B interior by means of an example. तो सबसे पहले इसका प्रूफ करते हैं और फर्स्ट पार्ट से स्टार्ट करते हैं। आपने क्या प्रूफ करना है? To prove A intersection B whole interior is equal to A interior intersection B interior. आप लोगों को पता है जब भी दो सेट्स को इक्वल दिखाना हो, एक बार इसको इसमें कंटेंट दिखा दो, फिर एक बार इसको इसमें कंटेंट दिखा दो, तो आपके पास दोनों सेट्स इक्वल हो जाएंगे। और किसी भी सेट को दूसरे में कंटेंट दिखाने का क्या तरीका होता है, इस साइड का एक एलिमेंट उठा के उधर पहुंचा दो। तो फर्स्ट we show, हम पहले क्या शो करेंगे कि ए इंटरसेक्शन बी इंटीरियर किस में कंटेंड है, इसमें। और फिर सेकंड पार्ट में क्या शो करेंगे, we, we now show, second part में हम क्या शो करेंगे कि A interior intersection B interior is contained in this. तो अगर हम ये दोनों चीज़ें शो कर पाए तो हमारे पास इक्वालिटी आ जाएगी। अब इसको शो करने के लिए यहाँ से एक एलिमेंट स्टार्ट करते हैं। लेट एक्स कहाँ पर है, A intersection B whole interior. इसका क्या मतलब है? इस नोटेशन का मतलब ये है कि एक्स किसका मेंबर है, ए इंटरसेक्शन बी इंटीरियर का। इसका मतलब X is an interior point of A intersection B. अगर एक्स ए इंटरसेक्शन बी का interior point है, this implies आपको एक स्फेयर मिल रहा है। स्फेयर मिल रहा है मतलब एक रेडियस मिल रहा है, एक रियल पॉजिटिव नंबर मिल रहा है। कैसा कि एक्स पर सेंटर्ड आर रेडियस का जो स्फेयर है वो किस में कंटेन्ड है, A intersect, X interior point है इसका, एक्स पर सेंटर्ड एक स्फेयर मिल रहा है आपको आर रेडियस का, जो किस में कंटेन्ड है, ए इंटरसेक्शन बी में। अगर एस एक्स आर इंटरसेक्शन में कंटेन्ड है, इंटरसेक्शन ए इंटरसेक्शन बी में, और इंटरसेक्शन किस में कंटेन्ड होती है, ए में भी। और मैं अगर इसको दोबारा लिखूं ए इंटरसेक्शन बी में, इंटरसेक्शन बी में भी कंटेंट है, ए इंटरसेक्शन बी ए में भी है, ए इंटरसेक्शन बी बी में भी है। This implies S X R A में भी कंटेन्ड है and S X R B में भी कंटेन्ड है। तो एक्स पर सेंटर्ड एक स्फेयर मिल रहा है जो ए में कंटेन्ड है। This implies X is an interior point of A and X पर सेंटर्ड एक स्फेयर मिल रहा है जो बी में भी कंटेन्ड है। This implies X is an interior point of B and this implies X A interior में भी जा रहा है और बी, क्योंकि ए के इंटीरियर पॉइंट्स का सेट ये है, ये बी के इंटीरियर पॉइंट्स का सेट है। एंड this implies x अगर दोनों के दो सेट्स में जा रहा हो तो उनके इंटरसेक्शन में भी जाएगा। हमने एक्स कहाँ से लिया था? यहाँ से। कहाँ पहुँचा दिया? यहाँ पर। इसका मतलब ये सेट यहाँ कंटेन्ड हो गया तो हमारी वन साइड की कंटेनमेंट होगी। And therefore A intersection B interior is contained in this. तो ये आपके आगे फर्स्ट इक्वेशन आ गई आपकी। Now for second, second के लिए हम फिर यहाँ से स्टार्ट करते हैं। आप दोबारा एक्स भी नाम रख सकते हो एलिमेंट का या कुछ और भी। अगर आप एक्स रखते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर एक बार का एक्स लिया हुआ खत्म हो चुका है। Now let x belongs to A, इस तरफ A interior intersection B interior. This implies x belongs to A interior and x belong, कोई भी चीज़ इंटरसेक्शन में है मतलब दोनों में। अब दोनों की डेफिनेशन लिख देते हैं। एक्स ए इंटीरियर में है, इसका मतलब x is an interior point of A and x B interior में है, x is an interior point of B. अब पहली बात करते हैं, एक्स ए का interior point है, इसका मतलब एक्स और ए के बीच में एक स्फेयर मिलेगा यानी एक रेडियस मिलेगा, तो आपको एक रेडियस मिलेगा, मान लेते हैं आर वन नाम है उसका, such that S R one, I am sorry, S X R one किस में कंटेंट होगा? ए में। एंड एक्स interior point है बी का, तो एक और रेडियस मिलेगा, उसका नाम are to रख लेते हैं, such that S X R two is contained in B. अब एक्स एक पॉइंट है, एक्स जो पॉइंट है उस पर आर वन रेडियस का स्फेयर ड्रॉ करें तो वो ए में कंटेंट है। अब मुझे नहीं पता आर वन are to में से कौन बड़ा है। अगर फॉर एग्जांपल are to बड़ा है तो are to radius का स्फेयर बी में कंटेंट है, लेकिन R one R two real numbers हैं तो कोई बड़ा या छोटा तो होगा। तो इनमें से सपोज कर लेते हैं इनके मिनिमम का नाम आर वन और are to में से जो भी छोटा उसका नाम क्या रख लेते हैं, आर। तो एस एक्स आर ए में भी जाएगा and S X R B में भी जाएगा। आर वन रेडियस का स्फेयर ए में कंटेंट है और are to radius का स्फेयर बी में कंटेंट है, सेंटर सेम है। तो अगर इस एग्जाम्पल में जो मैंने ड्रॉ किया इनका मिनिमम क्या आ रहा है आपके पास आर वन are to का, R one. तो जो आर वन रेडियस का स्फेयर वो तो दोनों में हो गया ना, ए में भी और बी में भी। This implies S X R A में भी है बी में भी है, तो कहाँ जाएगा? इंटरसेक्शन में। तो एक्स पर सेंटर्ड एक स्फेयर मिल गया जो किस में कंटेंट है? ए इंटरसेक्शन बी में। This implies X is interior point of A intersection B, और इंटीरियर पॉइंट बन गया तो कहाँ जाएगा? इंटीरियर पॉइंट्स के सेट में। कहाँ से लिया था एक्स? यहाँ से। कहाँ पहुँच गया? यहाँ पे। And therefore A interior intersection B interior is contained in, ये आ गई आपके पास सेकेंड इक्वेशन। तो आप लिख सकते हो from first and second you have A intersect A interior intersection B interior is equal to A intersection B whole interior. तो ये तो हो गया आपका फर्स्ट पार्ट। अब सेकेंड पार्ट स्टार्ट करते हैं। सेकेंड पार्ट में आपको यूनियन के लिए दिखाना है और दिखाना है सिर्फ वन वे रिजल्ट। तो आपने क्या प्रूव करना है? Second part, to prove A interior union B interior is contained in A union B whole interior. तो यहाँ से लेके यहाँ एक एलिमेंट पहुँचाते हैं। Let X belongs to A interior union B interior. This implies, अगर कोई चीज़ यूनियन, यहाँ पहले इंटीरियर नहीं है, पहले यूनियन डिस्कस करेंगे। एक्स अगर दो चीज़ों की यूनियन में हो तो किसी एक में तो ज़रूर जाएगा। X belongs to A interior और X belongs to B interior. This implies X is an interior point of A और X is an interior point of B. X is an interior point of A और X is an interior point of B. This implies या तो आपको एक स्फेयर मिलेगा, रेडियस आर वन ले लिया, सच that ये जो स्फेयर है एस एक्स आर वन ये किस में कंटेंड होगा? ए में। और आपको एक स्फेयर मिलेगा, मान लेते हैं उसका रेडियस are to है, such that S X R two is less than B. अब या तो स्फेयर मिल रहा है आर वन रेडियस का जो ए में कंटेंट है, या स्फेयर मिल रहा है are to radius का जो बी में कंटेंट है। This implies there exist a sphere containing in A union B. कैसे? आपके पास जो ए में है वो ए यूनियन बी में तो ज़रूर जाएगा और जो बी में है वो भी ए यूनियन बी में जाएगा। तो दोनों में से कोई भी केस हो, एक स्फेयर मिलेगा containing in A union B and centred कहाँ पे है? एक्स पर। तो एक्स पर सेंटर्ड एक स्फेयर तो मिल गया जो इसमें कंटेंट है। This implies X is an interior point of A union B. वो आर वन रेडियस का होगा या आर टू का। तो एक्स interior point बन गया ए यूनियन बी का and this implies X belongs to A union B whole interior. आपने यहाँ से लिया था, यहाँ पहुँच के, and therefore A interior union B interior is contained in A union B whole interior. अब आपको एक ऐसा एग्जाम्पल देना है कि यहाँ इक्वालिटी नहीं आती, तो इसके लिए एग्जाम्पल आप real line with usual metric ले लो और कैपिटल ए एक मैं सेट ले लेती हूँ ज़ीरो कॉमा टू और बी आप सेट ले लो टू कॉमा कुछ भी ले सकते हो फोर। मैंने जान के एक पॉइंट कॉमन रखा है। अगर आप ए इंटीरियर निकालोगे, अभी हमने देखा था कि जब हम इंटीरियर लेते हैं तो एंड पॉइंट्स इंक्लूड नहीं होते, और बी इंटीरियर लोगे तो आपके पास आ जाएगा two comma four. End points include नहीं होते, वो इंटीरियर पॉइंट्स नहीं बनते। और अगर मैं ए यूनियन बी करूँ, ज़ीरो से टू फिर टू से फोर, यानी इसकी यूनियन करनी है, ज़ीरो से टू यूनियन टू से फोर, ये कितना आ जाएगा ज़ीरो से फोर। और इसका होल इंटीरियर निकालो, यानी ज़ीरो कॉमा फोर इंटरवल का इंटीरियर, वो कितना आएगा ओपन इंटरवल ज़ीरो फोर। अब A interior union B interior क्या आएगा, ज़ीरो से टू यूनियन टू से फोर, तो इसमें क्या आएगा ज़ीरो से फोर तक सारे पॉइंट्स, लेकिन टू ना ये ले रहा है ना ये ले रहा है, तो कहीं पर भी नहीं आएगा। अब A interior union B interior तो आपके पास ये आ रहा है ज़ीरो फोर माइनस टू, और A union B whole interior आ रहा है ज़ीरो से फोर, तो ये दोनों सेट्स इक्वल नहीं है। इसका मतलब आपके पास ये नॉट इक्वल आते हैं, A interior union B interior is not equal to A union B interior, और हमने उसको एग्जाम्पल से जस्टिफाई कर दिया।